नमस्कार, स्वागत है आपका the hind warrior news में, जहां हम उठाते हैं आपकी आवाज सच के साथ। मैं प्रगति पांडे आप सभी को आज नेशनल वोटर्स डे की हार्दिक शुभकामनाएं। आज 25 जनवरी है। हम आपको बता दें कि आज के दिन 2011 में नेशनल वोटर्स डे की हमारी तत्कालीन प्र-, देवी प्रतिभा पाटिल जो राष्ट्रपति थी, उनके द्वारा ये दिन स्थापित किया गया था। दरअसल 25 जनवरी 1950 में ही ये दिन स्थापित हो गया था, जहां इलेक्शन कमीशन को स्टैब्लिश किया गया था। परंतु इस दिन को मनाने की जो शुरुआत थी, जो इसकी स्थापना की गई, वो 2011 से की गई, जब हमारी तत्कालीन प्रतिभा पाटिल ने इसे शुरू किया, राष्ट्रपति जी ने। दरअसल इस दिन का मकसद होता है कि आज के दिन जो हमारे मतदाता है, जो हमारे इस देश के वो लोग हैं जो इस देश में एक नेता को लाने का या फिर एक पूरी पार्टी को लाने का काम करते हैं, जो ये सुनिश्चित करते हैं कि कौन इस देश पर काम करेगा और इस देश के लिए सही है, यानी कि एक वो वोटर जिसकी कीमत बताई जाती है कि काफ़ी ज़्यादा है। अक्सर हमने देखा है कि वोटर्स की वैल्यू और जो मतदान करने की जो इम्पोर्टेंस है उसे बताने के लिए कई अभियान चलाए जाते हैं। उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हर साल 25 जनवरी को ये दिन मनाया जा रहा है। आज हम बता दें कि आज 12वीं ऐसी तिथि हो चुकी है इसकी मनाने की। आज ट्वेल्थ नेशनल वोटर्स डे है। वहीं इस दिन के हर एक थीम डिसाइड की जाती है। जो इस साल की थीम है वो ये है कि डेमोक्रेसी में जो वोटर्स हैं उनको शिक्षित करना और उनकी ताकत को और लोकतंत्र की ताकत को बढ़ावा देना। यानी कि आज पूरे इलाके में जगह-जगह नेशनल वोटर्स डे के लिए लोगों को प्रभावित किया जाएगा, प्रोत्साहित किया जाएगा। वहीं स्कूल कॉलेजेस में नेशनल वोटर्स डे के दिन पोस्टर मेकिंग जैसे अभियान चलाए जा रहे हैं। वहीं गुरुग्राम में भी स्कूल कॉलेजेस में ऐसे अभियान चलाए जा रहे हैं। वहीं जो पुरस्कार जीतने वाले लोग हैं उन्हें नगद रकम दी जाएगी। इस तरह की खबरें गुरुग्राम डॉक्टर यश गर्ग ने जो साझा की। वहीं हम आपको बता दें कि इस अभियान के तहत उन लोगों को, उन वोटर्स को उन्हें, उनके अधिकार के बारे में जागरूक किया जाता है और उन अन्य नए वोटर्स को भी इसके अंदर शामिल किया जाता है जो इस देश को आगे बढ़ाने का काम करेंगे, इस देश की नींव रखने का काम करेंगे। जैसे कि उनके लिए आज उनके वोटर आईडी कार्ड उन्हें जारी किए जाएंगे। कोई भी जो 18 साल के हो चुके हैं या फिर अन्य जो ऐसे नए वोटर्स हैं जिनके वोटर आईडी कार्ड नहीं बने, वहीं हर जगह आज पूरे क्षेत्र में इनके वोटर आईडी कार्ड्स बनाए जाएंगे और एक नई स्थापना की जाएगी। मतदाता दिवस को लेकर हम बता दें कि जो मतदान दिवस है वो बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इस दिन के, अ, चलते हम लोगों तक ये जागरूकता फैला पाते हैं कि किस तरह से वोट देने का अधिकार एक एक व्यक्ति का कितना ज़रूरी और एक वोट बहुत बड़ा बदलाव ला सकता है। जो हमने आपको बताया है कि एक वोट की कीमत कहीं ज़्यादा होती है, इसीलिए आज के दिन ये दिन मनाया जाता है और हर किसी को जागरूक किया जाता है। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे चैनल के साथ। आप देख रहे हैं the hind warrior news. धन्यवाद।